जै गुरुजी, शुक्राना गुरुजी, अनंतम अनंतम शुक्राना गुरुजी, हर पल, हर शण का शुक्राना गुरुजी संगत जी, आज एक आंटी ने अपना बहुत प्यारा ससंग भेचा है दिल्ली से, जिसे सुन कर मैं भी अपने आपको रोक नहीं पाई बहुत ही इमोशनल हो गई और आपकी भी आत्मा अंदर से रो पड़ेगी जिन्दगी में बहुत कुछ होता है जो हम इधर दर देखते हैं कि लोगों के साथ हो रहा है लेकिन एक्जाक्ली उस सिचुएशन में जो होता है उसको ही वो सिधी समय में आती है कि उस सिचुएशन को फेस करना कितना ज़्यादा डिफिकल्ट है और जब मैंने इनांटी का ससंग सुना तो मेरी भी रॉंक्टे खड़े हो गए क्योंकि जब किसी की आजी भी काच छिन जाती है तो उसके लिए एक दिन कुजारा करना भी आसान नहीं होता और इस्तिती इतनी विकट हो जाती है कि इनसान सोचता है कि मृत्यू के अलावे मेरे पास कोई विकल्ट नहीं है लेकिन एक मा के पास जब सामने बच्चे होते हैं तो बच्चों का मुद देख कर उस मा के अंदर बहुत हिम्मत आ जाती है और वो हर संभव परियास करती है जिन्दी को आगे बढ़ाने की और ये होती है उसकी यात्रा और जब इस यात्रा में हमें किसी गुरु की शरण मिल जाती है जैसे धुपती बहुत धुप ने हमें पेड़ की च्छाओ मिल जाती है और वो पेड़ की च्छाओ है हमारे प्यारे गुरु जी गुरु जी ने उनको एक शक्ती दी एक हिम्मत दी एक सहारा दिया एक positive attitude दिया जिससे कि वो आगे बढ़े और बच्चों की परवरिश कर सकें संगर जी गुरु जी Blessing कल्यान किता चैनल पर मैं ससंग को शेर कर रही हूँ आप भी अपना ससंग शेर कीजिए जिससे समाज में हर किसी के दिल में एक मनुष्य दूसरे मनुष्य के प्रती श्रद्धा रखे सम्मान की दिश्टी रखे कोई किसी साथ धोका न करे कोई किसी के साथ अपना विवार ऐसा ना बनाए कि हर कोई एक दूसरे को शक्की निकाह से देखे परिवार एक दुस्ते के काम आता है ऐसा सब लोग सोचे किसी के साथ दुख की घड़ी में अपना परिवार ही सबसे बड़ी हिम्मत होता है अगर एक लड़की को उसका साहरा ना मिले तो उसके लिए जिवन कठिन हो जाता है संगर जी इस सबसंग को आप जरूर शेयर कीजएगा जादा से जादा शेयर कीजएगा जिससे सब लोग ये समझें कि एक लड़की को अपने परिवार के कितनी जादा जरूरत होती है क्योंकि हम लोग एक सामाजिक प्राणी है है न वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजएगा कमेंट में गुरू जी का शुक्राना जरूर कीजएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए मैं गुरू जी सरदास करती हूँ कि जीन आण्टी ने भी ये ससंग शेयर किया है गुरू जी उनको हिम्मद दे शक्ती दे और खुब खुश रखे जै गुरू जी शुक्राना गुरू जी आण्टी का ससंग में शेयर कर रही हूँ आप सभी लोग करेब पुरत दिहान से सुने जै गुरू जी शुक्राना गुरू जी जै गुरुजी, शुक्राना गुरुजी, ओम नमस्चिवाई, शिब जी सदा सहाई, ओम नमस्चिवाई, गुरुजी सदा सहाई सारी संगत जी को मेरी तरफ से, जै गुरुजी, सब का भलाओ, सब सुखी रहे, सब स्वस्त रहे संगत जी मेरा नाम सुमीनेगी है मैं दिल्ली से हूँ ये नाम मुझे मेरे पिता के द्वारा दिया गया था और ये दिल के बहुत ही करीब संगत जी मेरे पिता मुझसे बहुत प्यार करते और मैं भी उनसे बहुत ही जादा प्यार करती 2016 में मेरे साथ एक दुगत गटना हुई जिसमें मेरे पती की अचानक मृत्य हो गई हम सभी अनाथ हो गए मेरे दो बच्चे हैं एक बेटा और एक बेटी माफ करना संगर जी थोड़ी एमोशनल हो गई संगर जी जिस समय अपने उकी सबसे ज़्यादा जरूरत होती है उसी समय मेरे परिवार वालों ने मेरे साथ छोड़ दिया मेरे आज जी विका का कोई साधन नहीं था मेरे बच्चे स्कूल में बढ़ने वाले थे मैंने घर घर जाके टूशन पढ़ाया प्रोपटे डिलिंग का काम किया ओनलाइन मीशों पर सामान बेजा सारे यतन कर दिये लेकिन फिर भी मैं अपने बच्चों की फीस की पूरती नहीं कर पाई और अंत में माता पिता से आर्थिक मदद मांगने के लिए गई लेकिन उन्होंने दुद्कार दिया ऐसे ऐसे शब्दों का इस्तमाल किया कि किसी के भी कवानों से खून निकलने लग जाए माफ करना संगची मैं ऐसे शब्दों का इस्तमाल कर रही हूँ उन्होंने मुझे कहा कि कुटे की तरह बच्चे पैदा कर देते हैं जब आउकात नहीं है पालने की तो क्यों पैदा किया वो बहुत ही कठिन समय था पता नहीं कुरुची से कैसे जुड़े शायद गुरोजी ही हमारी परीशार ले रहे थे और दिखा रहे थे कि हाँ तेरा अपना कोई नहीं है सिर्फ मैं तेरा अपना हूँ संगची गुरी जैनां कि सतसंग शुरू से सुनाए ये मेरा पहला सत्संग है संकची गुरुजी का मैसिज कई महीनों से आ रहा था कि सत्संग सुना पर मैं हिम्मत नहीं कर पा रही थी वैसे तुम्हें गुरुजी का स्ट्रीक और सुरुप गाड़ियों पर लगा हुआ देखती थी और मन में सोस्तिती कि ये महानात्मा कौन है बाकी गुरुजी के प्रवचन नहीं आते थे और नहीं किसी धार्मिक टीवी चैनल पर उटिखाई देते थे तो मेरे मन का ये प्रशन मेरे मन में ही रहा कि आखिर गुरुजी कौन है 2018 मार्च में मेरे बेटे ने मुझे से का कि आपको मैं एक मंदिर ले चलता हूँ मैंने भी किसा किसी बिना नानुकुर के भोला कि हाँ हम चलते हैं मेरे बेटी मेरे बेटा और मैं तयार हो गए मंदिर गए उस दिन ही हमें लंगर परशाद लेने का सौभाग्या प्राप्त हुआ उसके बाद कभी कभी हम बड़े मंदिर जाते थे फिर कोविड आ गया और सारे जगया बंद हो गए संगत जी मैं टूशन टीचर हूँ मेरा काम बिलकुल ठप हो गया कोविड के टाइम में एक भी पैसा मेरे पास नहीं था यहां तक कि एक टाइम खाना बनाते थे और दो टाइम कहाते थे हम ने दिन में सिर्फ दो बार अपने बच्चों खाना देना शुरू कर दिया उनको कहा कि बच्चों अभी टाइम ऐसा है थोड़ा सा मैनेज कर लो संगत जी मुसीबत के समय कोई किसी का नहीं होता सिर्फ मेरे गुरुजी मेरे साथ में थे उन्होंने मुझे और मेरे बच्चों का समाला बच्चों की पढ़ाई पूरी करने में मदद की फीस का आरेंजमेंट कहां से हुआ कैसे हुआ मुझे बिल्कुल भी नहीं बता संगत जी माफ करना मैं कुछ ज़्यादा ही एमोशनल हो रही हूँ मुझसे अब ज़्यादा कुछ कहा नहीं जाएगा बाकि मैं अगले सत्संग में आपको बताऊंगी मुझे माफ कर देजिए जय गुरुजी शक्राना गुरुजी ओम नमस्षिवाई शिप्ची सदासाए ओम नमस्षिवाई गुरुजी सदासाए